Good morning dear students, पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को सर्वनाम पढ़ाया था, lesson 5, सर्वनाम इस chapter को आप सभी को अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि आपकी quarterly exam में syllabus में है कौन-कौन सा है, lesson 1, भाषा एमो व्याकरण, दूसरा क्या है, सर्वनाम, 5 chapter तो हम सभी लोग अच्छे से पढ़ेंगे, एक बार मैं इसकी पुन्रा वृत्त करते हुए, इसको फिर से बोलूँगी सीता पानी भर रही है, निमलिकित वाक्यों को ध्यान पुरोग पढ़िए, क्या है sentence? सीता पानी भर रही है फिर क्या दिया गया? सीता के जगा पर वा पानी भर रही है सेकेंड है, आशा ने खाना बना कर रख दिया है अब क्या है? आशा के जगा क्या हुआ? उसने खाना बना कर रख दिया है थार्ड फिर्सिस है तीसरा राम, श्याम और अमन आ गए है क्योंकि तीन है इसलिए है फिर उसके बाद बहुवचन है इसलिए वे आ गए है इन तीनों नाम के लिए क्या आया वे आ गए है उपरियुक्त वाक्यों में सीता, आशा, राम, श्याम और अमन इस प्रकार संग्या के इस्थान पर प्रयोग किये जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जो संग्या के स्थान पर प्रयोग किये जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। स्था क्या है? संबंद वाचक सर्वनाम. फाइब क्या है? प्रश्न वाचक सर्वनाम. शिक्स क्या है? नीच वाचक सर्वनाम. अब आपका पहला दिया गया है। पुरुष वाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम शब्द बोलने वाले, सुनने वाले, वा किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रियोग किये जाते हैं, उन्हें पुरुष वाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे वह third person के लिए, तुम सुनने माले के लिए और मैं आपका क्या है, बोलने माले के लिए हैं, तो इस में कौंसा होता हैं, पुरुष वाचक सर्वनाम होता है, उधरन क्या दिया गया, मैं के लिए, बोलने माले के लिए मैً गाओं जाओंगी, फिर क्या हैं, सेकेंड, पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं कौन-कौन से हैं क उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम ख मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम ग अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम फिर से ध्यान जीजे उत्तम पुरुषवाचक फिर मध्यम मध्यम बीच को कहते हैं उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम में क्या क्या आता है जिस सर्वनाम का प्रयोग बोलने वाला अपनी लिये करता है खुद के लि मैं, मैंने, हम, मेरा, हमने, हमारा आदी जैसे है आपका उधारन मैं गाओं जाओंगी ठीक है, पुरुष वाचक में आपके तीन है जिसमें उत्तम पुरुष में, उत्तम पुरुष वाचक सर्वनाम में मैं के लिए आएगा मैं मैंने हम मेरा हमने हमारा आदी उदान क्या दिया गया मैं गाउं जाओंगी मद्यम पुरुष वाचक सर्वनाम जिस सर्वनाम का प्रयोग बोलने वाला सुनने वाले के लिए करता है उसे मद्यम पुरुष वाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे तुम, तुम्हें, तुम्हारा आपको तुमसे तुमने आदी, तो इसमें क्या दिया गया, उधारण, तुम्हारा घर अच्छा है, ठीक है, तो ये आपका मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम है, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम, जिस सर्वनाम का अप्रयोग, बोलन उन्य वाले के अत्रीक्त, अत्रीक्त मदद तीसरे व्यक्ति के लिए किसी अन्य पुरुष के लिए करता है, उसे अन्य पुरुष वाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे उसका उन्होंने वे आदी, तो आप उधारण क्या देंगे, वे खाना खाकर सो गए हैं, वक्ता अपने वाचक सर्वनाम, वे खाना खाकर सो गए हैं, इसको आप सभी लोग अच्छे से पढ़ेगे बच्छो, फीर है आपका सेट्ड निष्चेवाचक सर्वनाम, छेबेद में सेकेडाता है निष्चेवाचक सर्वनाम, ऐसी सर्वनाम शब्द जो किसी निष्चित वस्तु या व्यक्ति का बोध कराते हैं, उन्हें निश्चे वाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे य, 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 व, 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 ऐसे इन में आ दी, अब क्या दिया उधारण? य, य, कुर्सी पिता जी की है, य, बात आपकी निश्चित है, व, मेरा पेन है, तो इसलिए निश्चे वाचक सर्वनाम हुआ, अनिश्चे वाचक सर्वनाम, ऐसे सर्वनाम शब्द, जो किसी अनिश्चित वस्तू य, व्यक्ति का बोध कराते हैं, बोध कराना ज्यान कराते तो उन्हें अनिश्य वाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे कुछ कोई किनी किसी थोड़ा आदी तो आपका आया राम के यहां कोई आया है कौन आया है या निश्चित नहीं है इसलिए अनिश्य वाचक सर्वनाम है कोई सब्द गिलास में थोड़ा सा दूद है कितना है थोड़ा सा तो आपका क्या हुआ अनिश्य वाचक सर्वनाम संबंद वाचक सर्वनाम ऐसे सर्वनाम शब्द जो वाके में अन्य सर्वनाम शब्दों से संबंद बताते हैं उन्हें संबंद वाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे जो वही जैसा वैसा जितना उतना जहां तहां जिसकी उसकी उधारन क्या दिया? जो अच्छा चित्र बनाएगा वही जीत पैएगा। तो वही जीत पैएगा का संबंद किससे है। जो अच्छा चित्र बनाएगा, एक दूसरे से रिलेटेड हैं। तो संबंद वाचक सर्वनाम हैं। जैसा करोगे, वैसा भरोगे। या एक दूसरे से संबंदित है, प्रेश्ण माचक सर्वनाम, ऐसे सर्वनाम शब्द जो किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के विश्य में प्रेश्ण पूछने या करने का बोद कराते हैं, उन्हें प्रेश्ण माचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कौन क्या, किसने, कितना, कब, किसे आ दे तो उधारन क्या दिया गया खिडकी से कौन जाक रहा है तो कौन प्रश्न किया जा रहा है प्रश्न वाचग है वहाँ क्या क्या रखा है अब आपका है नीच वाचक सर्वनाम ऐसे सर्वनाम शब्द जो वाक में करता के साथ अपना पन बतलाने के लिए प्रियुक्त किये जाते है करता के साथ अपना पन बतलाने के लिए उन्हें नीच वाचक सर्वनाम कहते है जैसे स्वयम अपने आप खुद आ दे वह स्वयम गाड़ी चला लेगी तो कौन सा सर्वनाम है नीजवाचक सर्वनाम इसको ध्यान रखिएगा इस तरीके के प्रश्न आएंगे वह सोयम गाड़ी चला लेगी कौन सा सर्वनाम है? नीजवाचक सर्वनाम है वह अपने आप विद्याले चली जाएगी तो क्या है? वह अपने आप अपने आप आपका क्या है नीजवाचक, खुद के लिए है, अब आपका आता है, सर्वनाम की रूप रेखा, सर्वनाम शब्द वचन और कारक के अनुसार परिवर्तित होते हैं, अगर प्रेशन रहता है सर्वनाम शब्द किसकी अनुसार परिवर्तित होते हैं, तो वचन औ उसको उने उनको करण उससे उसके द्वारा उनसे उनके द्वारा संप्रधान उसके लिए उसको उनके लिए उनको अपाधान उससे उनसे संबंध उसका उसकी उसके उनका उनकी उनके अधिकरण उसमें उस पर उनमें उन पर अब आपका आता है प्रश्न उत्तर निम्लिखित प्रश्णों के उत्तर लिखिए सर्वनाम की परिभाषा ज्यान दिजेगा प्रश्ण है आपका सर्वनाम की परिभाषा लिखिए ऐसे शब्द जो संग्या के इस्थान पर प्रियोग किये जाते है उन्हें सर्वनाम कहते है खहे सरवनाम शब्द की शब्दों के इस्थान पर प्रयोग की जाते हैं सरवनाम शब्द किसके इस्थान पर प्रयोग की जाते हैं संग्या के इस्थान पर तो यह आपका मैंने बता ही दिया था सीता पानी भर रही है आशा ने खाना बना कर रख दिया है राम श्याम और अमन आ गए हैं उनके स्थान पर क्या प्रयोग किया गया है वह उसने वे तो ये पुरा आप बताओगे शब्दों का प्रयोग किया गया है इस प्रकार संग्या के स्थान पर प्रयोग के जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं अब आपका है गर पुरुष वाचक सर्वनाम किसी कहते हैं या कितने प्रकार का होता है, प्रतेक का नाम लिखे, जो सर्वनाम शब्द बोलने वाले, सुनने वाले, वा किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग की जाते हैं, उन्हें पुरुष वाचक सर्वनाम कहते हैं, जैस व तुम मैं वे आ दि आग ये आपका है उत्तरम पुरुष में आपका इतना तीनों आएगा तो ये आप तीन प्रकार बताएंगे ठीक है ये आपका सेकेंड का है सरणामशब तो आप तीनों की इसके नाम के बारे में बताएंगे अच्छे से पढ़ेंगे अब आपका आता है फोर सर्वनाम शब्द किसके अनुसार परिवर्थित होते हैं ठीक है तो आपका फोर कुश्चन है यह देख लिजे सर्वनाम शब्द किसके अनुसार परिवर्थित होते हैं तो यह आपका आंसर दिया रहेगा सर्वनाम शब्द बचन और कारक के अनुसार परिवर्थित होते हैं आप पूरा रहेगा लेकिन आपके अबजेक्टिक टाइप के कोश्चन आंसर आएंगे लिख विकल्प पर सही काचिन लगा ये कहे सुनने वाले के लिए प्रयोग होने वाले सरवनाम को काउन सा नाम दिया गया है तो आपका उत्तर होगा सुनने वाले जो सुनता है तो क्या होगा श्रोता उसके लिए कौन सा आएगा मध्यम पुरुष वाजग सरवनाम तो चौथे का क व का दूसरा है, आप लोग भूगले करकि बैठियेगा और टिकमार करिएगा और अच्छे सियात करिएगा, क्योंकि एक्जाम में आएंगे, ख है कौन, क्या, किसे, कौन से, किस प्रकार की सर्वनाम है इस तरीकी के प्रश्ण पूछते हैं तो कौन, क्या, किसे, कौन से, किस प्रकार की सर्वनाम है तो उत्तर होगा प्रश्ण वाचक सर्वनाम ख का भी कौन सा है दूसरा थाड़ है वह स्वयम गाड़ी चला लेगी इस वाक्य में निच वाचक सर्वनाम कौन सा है गह का पहला स्वयम घह है उत्तम पुरुष वाचक सर्वनाम का उधारन कौन सा है उत्तम पुरुष तो इसमें मैं गाउं जाऊंगी चोथा घह का चोथा पाच्वा है कुछ कोई किनी किसी इत्यादी सर्वनाम शब्द किस प्रकार की सर्वनाम है अनिश्य वाचक सर्वनाम है ये क्या है क्योंकि निश्चित नहीं है कुछ कोई किनी किसी इत्यादी सर्वनाम शब्द किस प्रकार की सर्वनाम है अनिश्य पढ़िएगा क्योंकि एक्जाम में ये सारी चीजे आएंगी ओके हैब गुड़ डेप